मेरा नाम Taj Mohammed Rangrez है। मैं गवर्नमेंट स्कूल में प्रिंसिपल हूँ। 2013 में सीज़न सेवन में मैंने कौन बनेगा करोड़पति में एक करोड़ रुपए का प्राइज जीता और अब तक एक करोड़ जीतने वाला राजस्थान का मैं पहला कैंडिडेट हूँ। मैं ये सफ़र जो आप लोग देख रहे हैं, इतना आसान मेरी ज़िंदगी का सफ़र नहीं था। ज़िंदगी का हर तूफान इंसान को सशक्त बनाने के लिए ही आता है। कोई पेड़ अगर तूफान में गिर जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि तूफान ज़्यादा शक्तिशाली था, बल्कि पेड़ की जड़ें ही कमजोर थी। क्योंकि हम अपने गिरने की जिम्मेदारी किसी और पर डाले बिना नहीं रह सकते, लेकिन मेरी ज़िंदगी का हर तूफान मुझे सशक्त बनाकर ही गया। मैं उस परिवार से आता हूं जो अनपढ़ तो हैं, अशिक्षित तो हैं, पर ना समझ नहीं। ये बात अलग है कि मैं जीवन में कभी फर्स्ट नहीं आया पढ़ाई में, लेकिन मैंने हमेशा जिंदगी का एक हौसला रखा कि मैं आगे बढ़ूं। मुझे याद है मैंने मैडम क्यूरी को जब पढ़ा था, जिसको दो बार नोबेल प्राइज मिला, वो मैडम क्यूरी जिसके पास प्रयोगशाला के नाम पर एकमात्र झोपड़ी और ओढ़ने के नाम पर एकमात्र कंबल था। दो बार नोबेल प्राइज विजेता मैडम क्यूरी को जब पूछा गया इंटरव्यू में कि आपके पास तो प्रयोगशाला के नाम पर एकमात्र झोपड़ी और ओढ़ने के नाम पर एकमात्र कंबल था, फिर आपने इतनी बड़ी खोज कैसे कर ली? तो मैडम क्यूरी ने कहा, साधनों का अभाव कभी भी असफलता का कारण नहीं बनता है, यह सिर्फ बहाना बनता है कि हमारे पास जिंदगी में ये नहीं था, इस वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाए। 1996 मेरी जिंदगी का सबसे संघर्षशील समय था। ये वो समय था जब कर्ज के बोझ से हार्ट अटैक से मेरे फादर की डेथ हो गई और हमारे घर की नीलामी के कागज निकल गए। उस वक्त भी मैंने हौसला रखा इस बात का, और उस वक्त सबसे ज्यादा जिम्मेदारी जो निभाई वो मेरी बड़ी सिस्टर थी, जिसने फादर का रोल अदा किया और शादी नहीं करने का फैसला किया। जिंदगी के प्रति मेरा ये नजरिया है कि गौतम बुद्ध ने ये कहा था कि जब मैं ज्ञान को उपलब्ध हुआ तो रास्ते के फूल ही नहीं, कांटे भी मेरे उतने ही सहयोगी रहे। जब मैं क्लास एट्थ में पढ़ता था तो मुझे याद है कि हमारे घर में लाइट भी नहीं थी। उस लालटेन की रोशनी ने भी मुझे जिंदगी में वो सबक दिया कि इससे तो दुनिया का अंधेरा भी नापा जा सकता है, फिर जिंदगी कौन सी बड़ी बात है।
1997 से लगा करके 2002 तक मैं राजस्थान के सबसे पिछड़े क्षेत्र कोटड़ा में मैंने सर्विस की, जहां पर लाइट की बहुत प्रॉब्लम होती थी। उस चिमनी की रोशनी में मैं पढ़ करके आरपीएससी का एग्जामिनेशन एग्जाम पास किया और 2003 में मैं लेक्चरर बना। मैं मानता हूं इस बात का कि मेरी जिंदगी में जिन पर्सनालिटी ने सबसे ज्यादा मोड़ दिया उसमें Napoleon Bonaparte, Helen Keller, Brian Tracy, Kalpana Chawla जैसी शख्सियतें रही जिनको पढ़ करके मैंने हौसला रखा। हेलन केलर जो अंधी थी, बहरी लड़की थी, उसने कहा था कि मैं अकेली हूं फिर भी मैं हूं, मैं सब कुछ नहीं कर सकती फिर भी मैं बहुत कुछ कर सकती हूं, और जो मैं कर सकती हूं उसको करने से मैं जिंदगी में कभी पीछे नहीं हटूंगी। हम जो कुछ करते हैं वो कई गुना होकर के हमारे पास लौटता है। हम अगर अच्छा करते हैं तो उसकी वेव्स भी हमारे सामने अच्छी रूप में आती है, और अगर हम बुरा करते हैं तो भी बुराई ही हमारे पास लौटती है। एक जिंदगी की घटना ने मेरे जीवन को एक सीख दी कि 6 अगस्त 1945 और 9 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और नागासाकी पर बम जिसने गिराया वो पायलट था टिबेट्स। इस बम कांड में लगभग साढ़े तीन लाख लोग मारे गए। इस घटना के 20 साल बाद टिबेट्स ने सुसाइड कर लिया। उसने अपने सुसाइड नोट में लिखा कि 20 साल तक हिरोशिमा और नागासाकी में मरने वाले लोगों की आहें मेरे भीतर गूंजती रही, और आज जब उनके सहन करने की क्षमता मुझ में नहीं है तो मेरा जीवित रहना कोई अर्थ नहीं रखता। इसलिए दुनिया के हर इंसानों से मैं कहना चाहता हूं कि गुनाह छोटा हो या बड़ा, कभी भी इंसान का पीछा नहीं छोड़ता है। जिंदगी के हर मोड़ पर उसके सामने आकर के खड़ा हो जाता है। 2013 मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत वर्ष था। यूं तो साल, महीने, दिन हर वर्ष बदलते हैं, लेकिन जब तक जिंदगी में हम नहीं बदलते तब तक कुछ भी नहीं बदलता। KBC में 1 करोड़ रुपए जीतना, 122 देशों द्वारा इस प्रोग्राम को देखा जाना, अमिताभ बच्चन जी के साथ स्क्रीन शेयर करना मेरे स्वर्णिम पल थे। जीतने के बाद प्रेस वालों ने मुझसे पूछा, 1 करोड़ रुपए का क्या करोगे? बच्चन साहब के साथ शेयर करना आपको कैसा लगा? उससे भी ज्यादा खूबसूरत बात वो थी कि KBC की टीम ने मुझे ये कहा कि आप अपने साथ अपनी बहन को ही साथ लाए ताकि दुनिया ये देख सके कि एक बहन ने भाई के लिए क्या किया है।
मैं ये मानता हूं कि इंसान के पास एक खूबसूरत नजरिया होना चाहिए। आप किसी भी समाज, सोसाइटी, माहौल से आते हो, आप किसी भी परिवार से आते हो, आपका अपना एक विजन होना चाहिए। मैंने जिंदगी में कभी नहीं चाहा कि लोग मुझे टीवी पर देखें, लोग मुझे सेलिब्रेट करें, अखबारों में मेरा नाम छपे। ये तो जिंदगी के पड़ाव थे, ये जिंदगी की मंजिल नहीं थी। और मेरा आपसे यही कहना है कि जिंदगी में कभी क्लाइमैक्स नहीं आना चाहिए, क्योंकि जिंदगी में अगर क्लाइमैक्स आ गया तो फिर डाउनफॉल शुरू हो जाता है। राइज एंड राइज, आप कितना बढ़ते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड है। आदमी गिरे तो मुट्ठी भर खाक है और उठे तो कोने मकाम में समा न सके, सारा आसमान उसका है। लेकिन जिस इंसानों के पास कोई विजन नहीं होता, चाहे वो कितने ही प्लान बना ले, उससे कुछ भी नहीं हो सकता। मैं जब अपने बचपन के दिनों को याद करता हूं तो मुझे लगता है कि यदि वे दिन नहीं होते तो आज ये दिन भी नहीं होते। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं, मैंने अपनी जिंदगी का कोई भी कमी, वक्त कमियां निकालने में जाहिर नहीं किया। और मैं आप सभी को भी यही बताना चाहता हूं कि हमारा दृष्टिकोण और हमारा नजरिया अगर दूसरों के प्रति अच्छा नहीं हो सका तो हम अपने प्रति अच्छे जिंदगी में कभी नहीं हो पाएंगे। और ये भी सोचे हम कि हमें जाना कहां तक है, पहुंचना कहां तक है। अगर आपने अपना बेस्ट करियर बना लिया और आप जिंदगी में सक्सेस नहीं हो पाए तो करियर साइड में रह जाएगा और जिंदगी की सफलता अलग साइड में रह जाएगी। मैं बस आपसे यही कहना चाहता हूं कि मायूस होकर न यूं शाम से ढलते रहिए, मायूस होकर न यूं शाम से ढलते रहिए, जिंदगी भोर है सूरज से निकलते रहिए, एक ही कदम पे खड़े रहोगे तो थक जाओगे, धीरे धीरे ही सही मगर चलते रहिए।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।